नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अमरीश खारी, आप देख रहे हैं Doctor Khari. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे homeopathy दवाई Rhus glabra के बारे में। Rhus glabra किन पेशेंट में, किन रोगों में दी जाती है, लेने का सही तरीका क्या होता है, जानने के लिए वीडियो पूरा देखें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाली हेल्थ रिलेटेड वीडियो से आप अपडेटेड रहें। Rhus glabra को दिया जाता है नोज ब्लीडिंग में, माउथ अल्सर्स में, टायर्डनेस में, वीकनेस में और पेट के कुछ रोगों में ये दवाई बहुत असरदार रहती है। अब इसके सिम्टम्स की बात कर लेते हैं कि इन रोगों में किन लक्षणों में ये दवाई पेशेंट को दी जाती है। कुछ पेशेंट में क्रोनिक फटीग सिंड्रोम देखा जाता है, जिसके कारण पेशेंट को हमेशा शरीर में कमजोरी के साथ थकावट देखने को मिलती है, भारीपन देखने को मिलता है, काम में पेशेंट का मन नहीं लगता है, हमेशा आराम करने का मन करता रहता है, आलस शरीर के अंदर देखने, देखा जाता है। तो ऐसे केसेस में फटीग सिंड्रोम में मेडिसिन बहुत इफेक्टिव रहती है। वीकनेस के कारण जब पेशेंट रात में कई बार सोने जाता है या दिन में भी कई बार पेशेंट को स्वेटिंग बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है, पसीना बहुत ज़्यादा आता है और पेशेंट को लॉस ऑफ वॉइस की समस्या भी कई बार देखने को मिलती है गले में जब इन्फेक्शन हो जाता है। पेशेंट को गले में इन्फ्लामेशन आ जाती है, सूजन आ जाती है इन्फेक्शन के कारण, और साथ में पेशेंट को सांस लेने में तकलीफ आती है। सांस की तकलीफ के साथ साथ पेशेंट के नाक से खून भी देखा जाता है कि ब्लीडिंग हो रही है, नोज ब्लीडिंग हो, साथ में सांस लेने में तकलीफ हो, तो ऐसे सिम्टम्स में दवाई पेशेंट में दी जाती है। इसके कुछ और सिम्टम्स की बात करें, पेशेंट अगर एक्सरसाइज करता है या कुछ भी फिजिकल वर्क करता है तो तुरंत उसको सिर दर्द का सामना करना पड़ता है। ये दवाई माउथ अल्सर्स में भी दी जाती है। आसानी से मुंह के छालों से अगर ब्लीडिंग देखी जा रही है, खून निकल रहा है माउथ अल्सर्स से, तो ऐसे केसेस में मेडिसिन बहुत इफेक्टिव रहती है। जहां माउथ अल्सर्स में सेंसिटिविटी भी अगर देखने को मिलती हो, सेंसिटिव टू टच के सिम्टम अगर माउथ अल्सर्स में हो तो भी ये दवाई बहुत इफेक्टिव रहती है। पेट के रोगों की बात करें तो पेशेंट को पेट दर्द कुछ भी खाने पीने से हो जाता है और हमेशा कॉन्स्टिपेशन या तो पेशेंट को रहता है, कब्जियत की शिकायत रहती है या लूज मोशंस लगे होते हैं। अम्बिलिकल रीजन में पेशेंट को हमेशा दर्द देखा जाता है। साथ में कई बार पेशेंट को कुछ भी खाने पीने के बाद दर्द के साथ नोजिया वोमिटिंग के सिम्टम्स भी आते हैं। कुल मिलाकर देखा जाए तो ये दवाई ऐसे पेशेंट में दी जाती है जिनमें कमजोरी, थकावट के सिम्टम्स के साथ साथ अल्सर्स के कंडीशंस देखने को मिलते हैं, मुंह में छाले होते रहते हैं, कॉन्स्टिपेशन की शिकायत रहती है, लूज मोशन पेशेंट को लगे रहते हैं या फिर पेशेंट को पेट दर्द का सामना करना पड़ता है, तो ऐसे केसेस में ये मेडिसिन पेशेंट में दी जाती है। Rhus glabra को पेशेंट के इंटेस्टाइन में होने वाले गैस के लिए भी दी जाती है। गैस बहुत ज़्यादा बनती है जिसके कारण कई बार दर्द का सामना करना पड़ता है, तो ऐसे केसेस में बहुत इफेक्टिव ये मेडिसिन रहती है। गैस के ऐसे पेशेंट जो दूध पीने से जिन लोगों में बार-बार फाट आते रहते हैं, बार-बार गैस पास होती रहती है या कुछ भी खा पी लेने के बाद गंदी बदबू आती है, तो ऐसे केसेस में भी ये मेडिसिन दी जाती है। अगर आपको इनमें से कोई भी परेशानी है, आप इस दवाई का सेवन करना चाहते हैं तो तुरंत अपने homeopathy डॉक्टर से कंसल्ट जरूर कर लें। बिना डॉक्टर की सलाह के कोई भी homeopathy दवाई नहीं लेनी चाहिए। इसके लिए आप दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर हमसे संपर्क कर इलाज या सलाह ले सकते हैं। इसको q mother tincture form में ज़्यादातर यूज़ किया जाता है। सिक्स सी एच और two hundred C H, thirty C H potency में भी पेशेंट में दिया जाता है। केस के ऊपर डिपेंड करता है कि किसको कौन सी दवाई, क्या पोटेंसी और क्या डोज दी जाएगी। इसके लिए डॉक्टर से मिले। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करो और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि हमारी वीडियोस आपको कैसी लगती हैं। Thank.